Hello all, so vintage tutorial में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे कि Python में हम जो इम्पोर्टेंट ऑपरेटर्स है उसे कैसे यूज़ करते कर सकते हैं। तो सामने आप देख सकते हो कि exponential and then floor division and then the modulus operators. तो ये तीन अलग अलग ऑपरेटर्स है, इसमें हम एक एक करके ध्यान देंगे। सो फर्स्ट हम देखेंगे कि exponential operator. So exponential operator कैसे वर्क करता है। तो इसके लिए हम सिंपली क्या करेंगे, हमारा दो नंबर ले लेंगे, स्मॉल नंबर लेते हैं हम टाइमिंग के लिए। तो हमारा एक नम वन है जिसको हमने टू दिया है, नम टू जो है वो भी टू है हमारा। और हम क्या करेंगे, Operator आउटपुट नाम का एक वेरिएबल लेंगे जिसके अंदर हम हमारा आउटपुट स्टोर करेंगे। तो अब यहाँ पे हमने क्या किया, नम वन के बाद ये जो Exponential Operator है हमारा डबल स्टार, उसे प्लेस किया एंड then num to रखा है हमने। अब हम जैसे ही इसे रन करेंगे, इसके बाद ये क्या करेगा, ये इस पर्टिकुलर नम वन के ऊपर वो हमारा जो सेकंड Operator है वो अप्लाई करके उसका आउटपुट ला के देगा। तो आप यहाँ देख सकते हो कि इसने आउटपुट यहाँ पे फोर ला के दिया है। So num one double star num two, it indicates that कि वो एक रेस टू, मतलब हम जैसे बोलते हैं ना two raise to two, two का स्क्वायर, टू का क्यूब, ऐसा करना है हमें, तो हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो अभी हमने ये थ्री किया तो ये नंबर हमारा थ्री हो गया, तो यहाँ टू रेस टू थ्री हो गया। तो it indicate कि यहाँ पे हमारे पास एट आंसर आना चाहिए। तो अभी हम देखते हैं कि हमारे पास आंसर क्या आता है। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास आंसर एट आ गया। वैसे ही अगर हमें two raise to let's suppose five लेना है, तो हम टू रेस टू फाइव करेंगे तो two raise to five equal to जो भी हमारा थर्टी टू है वो आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि थर्टी टू आ गया। तो इस हिसाब से हमारा ये Exponential Operator वर्क करता है। ठीक है, thank you. और अब हम नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट Operator जो हमारा है वो है हमारा टाइमिंग के लिए हम ऐसा बोल सकते हैं कि Floor Division. Division Operator ये सिमिलर टू division है। तो जैसे हम division करते हैं वो सेम वे में ये भी division ऑपरेशन ही करता है। तो let's suppose ten है हमारे पास और यहाँ पे हमारे पास फाइव है। ठीक है, तो हम अगर इसे डिवाइड करेंगे तो ऑब्वियस है कि हमें टू आंसर आना चाहिए। तो हमने इसे रन किया, रन होने के बाद अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारे पास टू आंसर आ चुका है। ठीक है, तो इसने ये क्या किया, सिंपली डिवाइड करके हमें टू आंसर दिया। Let's suppose ऐसा कोई सिनेरियो है जहाँ पे सिर्फ हमें ये जो Operator है उसे इंटीजर वैल्यू ही हमें यूज़ करना है, तो उस केस में हमें क्या करना होगा, अभी हमने सपोज इलेवन है और ये फाइव है, अगर हमने इसे डिवाइड किया तो ऑब्वियस है कि ये हमें फ्लोट नंबर देगा, मतलब पॉइंट में नंबर देगा, इंटीजर में ही होगा जो, तो हमें उसे इंटीजर में कन्वर्ट करना होगा। तो उसके लिए ये एक शॉर्टकट वे है या फिर एक वर्क अराउंड है आप बोल सकते हो। आप सिंपली क्या करना है, नम वन लेना है, नम टू लेना है और ये जो Operator है हमारा Floor Division Operator, इसका यूज़ करना है। तो ये हमें इंटीजर वैल्यू ही रिटर्न करता है division के बाद, वो रिमाइंडर को स्किप कर देता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये टू वैल्यू उसने हमें ला के दे दी है। इसी के हिसाब से अगर हमने सपोज ट्वेंटी वन लिखा तो यहाँ पे it should be फोर आना चाहिए हमें यहाँ पे, और वो फोर ही देगा। लेकिन वही अगर हमने ये सिंगल डिवाइड ऑपरेशन यूज़ किया तो उस केस में हमारे पास ये फोर पॉइंट समथिंग एक वैल्यू ला के देगा, which is a float number. तो ऐसे केसेस में जहाँ पे हमें इंटीजर एज एन आउटपुट चाहिए लेकिन हमें पता है कि हमें आउटपुट फ्लोट मिल रहा है, तो उस केस में हमें इंटीजर में कन्वर्ट करना पड़ता है। तो उस चीज़ को अवॉइड करने के लिए हम सिंपली यहाँ पे ये Operator का यूज़ कर सकते हैं। इसे Floor Division Operator भी बोला जाता है। तो इसके बाद हम नेक्स्ट Operator देखेंगे। तो नेक्स्ट Operator जो हमारा यहाँ पे है वो है Modulus Operator. ओके, तो ये तो हमारा Modulus Operator जो है हमारा, वो Modulus Operator कैसे वर्क करता है, तो जैसे आ, हम लेट्स सपोज हमारा ये डबल स्लैश है, इसकी जगह पे हमने Modulus Operator डाल दिया। ये Modulus Operator क्या करेगा, हमारा रिमाइंडर जो है हमारा वो लाके हमें देगा। तो यहाँ पे हमें यहाँ पे वन लाके देना चाहिए उसने, तो यहाँ पे ये वन लाके दिया। लेट्स सपोज यहाँ पे ट्वेंटी है, ट्वेंटी में अगर हमने ट्वेंटी और ये फाइव, तो ये परफेक्ट division करता है, फाइव जो है वो ट्वेंटी का। तो इस केस में वो हमें क्या ला के देगा, जीरो ला के देगा। ऐसे ही अगर हमें किसी केस में किसी का क्लोजेस्ट नंबर या क्लोजेस्ट डिविजर फाइंड आउट करना है तो उस केस में हम इसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे अभी यहाँ पे लेट्स सपोज हमने थर्टी थ्री यूज़ किया, ओके, हमें फाइंड आउट करना है कि ये फाइव कितने टाइम को मल्टीप्लाई करेंगे हम कि थर्टी थ्री मिल जाएगा। तो उस केस में हम इस Modulus Operator का हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, और उससे हम ये भी पता लगा सकते हैं कि यहाँ पे हमारा जो वैल्यू है वो कितना एज अ रिमाइंडर बचेगा। मतलब सपोज ये तो छोटे नंबर से है, बट एक सपोज हमारे पास वन टू फोर फाइव सिक्स ऐसे कुछ तो नंबर आया है, ठीक है। इस केस में हमारा जो division है वो भी सिक्स है। सो अब हमारे पास कितना रिमाइंडर बचेगा वो हमें नहीं पता है। सो हम क्या कर सकते हैं, सिंपली उसका यूज़ करके इसमें चेक कर सकते हैं। तो ये एक्चुअली परफेक्टली डिवाइड हो रहा है, तो इसलिए यहाँ पे जीरो आया है। अब अगर हमने यहाँ पे सेवन डाला है, अभी नंबर जस्ट मॉडिफाई किया है, तो यहाँ पे वन आना चाहिए। तो ये आप देख सकते हो तो यहाँ पे वन आ चुका है। तो इस हिसाब से हम इन आ, इस Modulus Operator का यूज़ कर सकते हैं। Thank you. और ऐसे ही वीडियो को आप अगर देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और आपको अगर कोई भी डाउट हो आप सिंपली कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए, मैं जल्द से जल्द इसके ऊपर वीडियो बना के अपलोड करूँगा। Thank you.